मिथुन राशि वालों का आने वाला दिन यानी कि 29 March 2021 का दिन कैसा बीतेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं 29 March 2021 के पंचांग के बारे में। आज तिथि है प्रतिपदा, नक्षत्र है हस्त, पक्ष है कृष्ण पक्ष, दिन है सोमवार। आज के दिन सूर्य उदय का समय है छह बज के पंद्रह मिनट में, सूर्य अस्त का समय है छह बज के सैंतीस मिनट में। ऋतु है वसंत। आज का दिन काल है बारह घंटे इक्कीस मिनट सैंतालीस सेकंड का। महीना है चैत्र। आज के दिन शुभ समय शुरू होता है बारह बज के एक मिनट पीएम से बारह बज के चालीस मिनट पीएम तक। अशुभ काल शुरू होता है तीन बज के बीस मिनट पीएम से चार बज के दस मिनट पीएम तक। राहु काल शुरू होता है सात बज के अड़तालीस मिनट एएम से नौ बज के बीस मिनट एएम तक। दिशाशूल है पूरब दिशा की ओर। तो ये था आज का पंचांग। मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी देखें। लेकिन आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय शिव शंकर शंभु कमेंट कर दें एवं वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके घर परिवार, आपके पारिवारिक जीवन के बारे में। दोस्तों, आने वाले समय से पहले यदि आपके घर परिवार में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या था, तो आने वाले समय में उस परेशानी का अंत अवश्य होगा एवं आपके घर का माहौल, आपके घर का वातावरण बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। लेकिन आने वाले समय में यदि आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टिकोण से आपका आने वाला समय सामान्य से बहुत ज़्यादा नीचे है। मित्रों, आने वाले समय में यदि आप अपने प्रेमी।
या अपने प्रेमिका से कोई भी वादा करते हैं, कोई भी प्रॉमिस करते हैं, तो वादा करने से पहले आपको ये सोचना होगा, आपको ये पता करना होगा कि आप जो भी वादा करने वाले हैं, क्या उस वादे को पूरा करने में आप सक्षम हैं। अगर आप सक्षम हों तो आप वादा करें, अन्यथा वादा करने से आपको बचना होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके व्यापार, आपके व्यवसाय की बात करें तो व्यापार व्यवसाय के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य तौर पे बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। आने वाले समय में यदि आप अपने कामकाज में कोई भी परिवर्तन करना चाहते हैं तो परिवर्तन करने में आपके समय का साथ, आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा, जिसके बाद आपका व्यापार, आपका व्यवसाय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में आपके लिए भाग्यशाली अंक है वन यानी कि एक। आपके लिए भाग्यशाली रंग है काला एवं नीला। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको करना क्या है कि काला कपड़ा किसी भी गरीब को दान कर देना है। अगर आप ऐसा करते हैं, इस टोटके को यदि आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।